दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे हम किसी भी सॉन्ग का जो Backround Music है उसे कैसे हटाया जाता है, कैसे उसको रिमूव करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो अपने FL Studio को ओपन कीजिए। उसके बाद आप कोई भी सॉन्ग ले सकते हैं। आप कोई भी सॉन्ग लेकर उसको एक बार उस पर डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करने के बाद पहले उसको नॉर्मलाइज कर लें। सबका अलग अलग तरीका होता है, लेकिन हमारा तरीका कुछ अलग है, तो आप उसको नॉर्मलाइज कर लें। उसके बाद स्वैप स्टीरियो कर लें और आवाज़ को बेशक फुल कर दें। उसके बाद कंट्रोल L press कीजिए तो मिक्सर में चला जाएगा। मिक्सर में जाने के बाद आप यहाँ पर सबसे पहले जो इसमें बना हुआ है तो इस पर क्लिक करके इको ये ले लीजिए और इसको 50% यहाँ से और यहाँ से गिरा दे। उसके बाद लीजिए आप फ्रूटी जो रिवर्ब होता है ना, फ्रूटी रिवर्ब 2, उसको यूज करिए और उसको थोड़ा सा नीचे कर दीजिए। उसके बाद हम लेते हैं इक्वलाइजर, इक्वल फ्रूटी पैरामीटर, हाँ, तो इसको लेने के बाद राइट क्लिक कीजिए। उसके बाद टाइप पे जाइए, उसके बाद हाई पास पे क्लिक कीजिए और इसको अपने हिसाब से यहाँ पर क्लिक कीजिए। और उसके बाद जो एक और प्लगइन है वो है इको पैरामीटर 1, तो हम इसको ऐसे और इसको ऐसे, इसको थोड़ा ऐसे, तो इसको एक CD type बना लीजिए आप कुछ इस तरीके से। और उसके बाद इसको यहाँ से ऐसे और इसको यहाँ से और इसको फुल कर दीजिए। और अब अपने सॉन्ग का म्यूजिक देखिए,
ਜਿਹੜਾ ਲੱਭਿਆ ਏ ਨਾ ਵੀ ਮਾੜਾ ਨੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੋੜ ਨੀ ਉਹ
जो आपके सॉन्ग का Backround Music था वो चला गया है।
ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਵੈਲ ਛੱਡ ਜੂ।
देखिए सॉन्ग का जो Backround Music था वो हट चुका है।
ਇਸ ਜਿੰਨ ਪੀੜੀ ਜਾਂਦਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ।
जो अब बिल्कुल क्लियर जो म्यूजिक था वो इसका साउंड क्रिएट करेगा। Thank you, please watching this video and channel को लाइक और सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आया तो कमेंट जरूर करें। Thank you.
Gotta catch 'em all.